आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में deled entrance exam 2023 के लिए रीजनिंग के चैप्टर जो है थ्री, जिसमें हम सभी लोग Analogy Test से रिलेटेड जो है महत्वपूर्ण ऑल टाइप्स के प्रश्न को देखेंगे। और यह चैप्टर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम व्यू से, क्योंकि यहाँ से आपके एग्ज़ाम में जो है एक प्रश्न कंफर्म है कि आपके एग्ज़ाम में आता है, इसलिए आपको इस चैप्टर को पढ़ना बेहद ज़रूरी है। बाकी इससे पहले मैंने दो चैप्टर कंप्लीट किया है, कोडिंग डिकोडिंग और स्टेटमेंट, ट्रूथ ऑफ स्टेटमेंट, दो चैप्टर जो है मैंने कंप्लीट किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर जो है वीडियो को देखें, क्योंकि काफ़ी बेहतर वीडियो है। आप सभी लोगों को थ्योरी प्लस प्रैक्टिस दोनों कराए जाते हैं। और मैं आपको बता दूं, Analogy Test में जो है आपको जो है थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें जो प्रश्न होते हैं वो समझ बेस प्रश्न होते हैं। थोड़ा सा आप दिमाग लगाइएगा, आपका जो है क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो अभी हम जो है इसमें टाइप वाइज करके जो है कम से कम अप्रॉक्स 20 प्रश्न देखने वाले हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके entrance exam 2023 के लिए, और इस तरह के प्रश्न आपके एग्ज़ाम में आएंगे। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। इसे हम लोग हिंदी में जो है सादृश्यता पर परीक्षण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सादृश्यता यहाँ पर परीक्षण, समझ गए। चलते हैं प्रश्न के ऊपर, और एक एक प्रश्न को जब करेंगे तो सभी कुछ जो है आपको समझ में आ जाएगा, और काफ़ी इजी प्रश्न होते हैं, बस थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइप वन में हम बात कर लें तो यहाँ पर निर्देश से पहले टाइप वन किस तरह के आते हैं। टाइप वन में जो है यह चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ये देख लीजिए, समझ गए। देखिए नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में चिन्ह इतना के बाईं और दो शब्द दिए गए हैं, जिसमें आपस में से एक प्रकार से कोई संबंध है, ठीक उसी प्रकार का जो है संबंध इतना के दाईं ओर दिए गए हैं संबंध दिए गए हैं शब्द का संबंध उसी नीचे के दिए गए विकल्पों में से चुनिए। मतलब कहने का मतलब है कि जो इधर यहाँ पर शब्द दिया गया है टाइप वन में देख ले, जैसे यह शब्द जो है एक दूसरे से क्या है, संबंधित है, समझ गए। और यहाँ पर एक शब्द दिया हुआ है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, मतलब यहाँ का आपको निकालना है, इसका जो है संबंध आपको बताना है, समझ गए। तो इस तरह के प्रश्न आपके आते हैं। तो देखिए यहाँ पर कैसे इसको सॉल्यूशन देना है। पहला प्रश्न यहाँ पर आपका है, देख रहे हैं, पहला प्रश्न यहाँ पर बोल रहा है, देखिए मैगजीन, मैगजीन का आपने नाम सुना होगा, ये पुस्तक की तरह एक मैगजीन भी निकलता है। तो मैगजीन जो होता है इसका संबंध जो है किससे है, देखिए इसका संबंध किससे है, संपादक से। मैगजीन को कौन छापता है, समझ गए, मैगजीन को जो है संपादक छापता है। ठीक उसी प्रकार का जो है नाटक का क्या होगा, नाटक का निर्माण कौन करता है, मैनेजर करता है या अभिनेता करता है या खिलाड़ी करता है या निर्देशक करता है। तो देखिए नाटक का जो आपका निर्माण है या उसका जो प्रकाशन है वो कौन करता है, निर्देशक करता है, समझ गए, निर्देशक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका थ्री। समझ गए। नाटक को तो खिलाड़ी करेगा नहीं, नाटक को मैनेजर करेगा नहीं, नाटक को अभिनेता नहीं करेगा, इसमें रोल प्ले करेगा ना। लेकिन यहाँ पर संपादक क्या होता है, जो मैगजीन छापता है। तो यहाँ नाटक का जो मतलब निर्देश देता है वो कौन देता है, निर्देशक। समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका तीन हो जाएगा। ये प्रश्न क्लियर हो गया। अगला यहाँ पर दो नंबर प्रश्न है कि देखिए पुस्तक और प्रकाशन का संबंध जैसे है ठीक उसी प्रकार आपको फिल्म का बताना है। समझ गए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पुस्तक जो होता है आपका, पुस्तक का निर्माण जो है कौन करता है, प्रकाशक करता है। पुस्तक कौन छापता है, प्रकाशक छापता है। तो फिल्म का निर्माण कौन करेगा, देखिए यहाँ पर ऑप्शन में लेखक, संपादक, निर्देशक, निर्माता, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ले जो फिल्म होता है ना, इसका जो मतलब निर्माण होता है वो कौन करता है, निर्माता। समझ गए, प्रोड्यूसर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका चार नंबर हो जाएगा। संपादक तो पत्र छापता है या आपका जो है मैगजीन छापता है, लेखक पत्र, लेखक जो है कविता लिखता है, कहानियाँ लिखता है, पुस्तक लिखता है। निर्देशक जो होता है आपका नाटक वगैरह करवाता है। समझ गए। निर्माता ही जो है फिल्म बनाता है। समझ में आ गया। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका तीन नंबर है कि देखिए ध्यानपूर्वक समझिएगा और आप सभी लोग कमेंट कीजिएगा कि आपको क्लास कैसा लग रहा है। और नए चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। और डेली बेसिस पर क्लास होते हैं, आप डेली बेसिस पर ज्वाइन करके क्लास कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए प्रतिमा, प्रतिमा किसी चीज़ का होता है, मूर्तिकार, इसका संबंध प्रतिमा का संबंध मूर्तिकार से है, तो कपड़े का संबंध जो है किससे होगा बताइए। प्रतिमा जो है कौन बनाता है, मूर्तिकार। जो किसी भी चीज़ का प्रतिमा जो होता है कौन बनाता है, मूर्तिकार ही बनाता है। समझ गए। कोई भी अगर मान लें माँ शारदा का प्रतिमा बनाना है तो मूर्तिकार बनाएगा। उसी प्रकार जो है कपड़े, जो कपड़े है वह कौन मतलब बनाता है, कपड़े का काम कौन करता है आपको मालूम होगा। प्रतिमा जो है मूर्तिकार बनाता है, तो कपड़ा कपड़े कौन बनाता है, दर्जी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका सी, मतलब तीन नंबर दर्जी। क्यों? क्योंकि देखिए मैकेनिक तो गाड़ी का काम करता है, हलवाई तो खाना बनाता है, डॉक्टर जो है वो मरीजों को देखता है, लेकिन कपड़ा का काम कौन करता है यहाँ पर, दर्जी करता है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका तीन। समझ में आ गया। अगला यहाँ प्रश्न है आपका, यहाँ पर प्रश्न है कि पुस्तक का संबंध जो है लेखक से है। पुस्तक कौन लिखता है, लेखक लिखता है। आप सभी लोगों को मालूम है कि पुस्तक लेखक लिखता है। तो मूर्ति का संबंध जो है किससे होगा, मूर्ति कौन बनाता है, तो मूर्तिकार बनाता है। समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका तीन हो जाएगा। देखिए राजमिस्त्री घर बनाता है, रंग साज और सुलेख ये सब अलग है। बाकी यहाँ पर मूर्ति का संबंध जो है, मूर्ति कौन बनाता है, तो मूर्तिकार बनाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका थ्री हो जाएगा। इस तरह के जो है सादृश्यता परीक्षण जो आपका Analogy Test है, इस तरह के टाइप वन के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। एक प्रश्न आपको मिल सकता है। समझ गए। अब हम जो है टाइप टू के ऊपर चलते हैं।
तो यहाँ देखिए टाइप टू जो है आपका जो प्रश्न है यहाँ पर उसी तरह का है जैसे ऊपर आपने देखा। यहाँ जो है आपको सेंटेंस वाला रहेगा। यहाँ पर देखिए जिस प्रकार जूते का संबंध जो है चमड़ा से है, उसी प्रकार कुर्ता का संबंध बताना है आपको। देखिए जूता का कैसे बनता है, चमड़ा से बनता है, आपको मालूम है। जूता का संबंध जो है चमड़ा से है, तो कुर्ता कैसे बनता है बताइएगा। कुर्ता कैसे हम लोग बनाते हैं, धागे से, सूत से, वस्त्र से या कपड़ा से। तो हम लोग कुर्ता सिलवाने जाते हैं तो किस चीज़ का कुर्ता बनाते हैं, कपड़ा से ना। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर आपका चार। जिस प्रकार हम लोग जूते को बनाने का प्रयोग जो है चमड़े से करते हैं, जूते का हम लोग बनाते हैं तो चमड़ा लगाते हैं ना, उसमें चमड़े से जूता बनाते हैं, तो कुर्ता बनाने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए, कपड़ा चाहिए, समझ गए। धागे बनाने के लिए हमें सूत चाहिए, समझ गए। तो ये बातें हैं। अगला यहाँ प्रश्न आपका है, दीवाल जिस प्रकार ईंट से संबंध है। दीवाल, अगर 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 आपका कोई दीवाल है तो दीवाल दीवाल कैसे बनता है, ईंट से बनता है। यह दीवाल जो है यह किससे बना हुआ है, ईंट से बना हुआ है। उसी प्रकार वाक्य जो होता है किससे बनता है, वाक्य का संबंध बताइए। देखिए हम लोग वाक्य कैसे बनाते हैं, शब्द से बनाते हैं कि अर्थ से बनाते हैं कि वाक्यांश से बनाते हैं कि क्रियापद से बनाते हैं। तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि हम लोग जो वाक्य है वह शब्द से बनाते हैं। कई सारे शब्दों को जोड़कर हम लोग वाक्य का निर्माण करते हैं और कई सारे वाक्य का जोड़कर हम लोग मतलब कि सेंटेंस का निर्माण करते हैं, समझ गए। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका दो हो जाएगा कि दीवार जिस प्रकार ईंट से संबंध है ठीक उसी प्रकार जो है वाक्य का संबंध जो है शब्द से है। समझ में आ रहा होगा प्रश्न, काफ़ी इजी प्रश्न होते हैं, थोड़े से आपको दिमाग लगाने की जरूरत है, बाकी आपके बन जाएंगे, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो टाइप टू में और सारा प्रश्न देखेंगे ताकि आपको दिक्कत नहीं हो कहीं भी, समझ गए। टाइप फोर तक इसमें देखेंगे, चार प्रकार के इसमें प्रश्न देखने वाले हैं Analogy Test में, जो आपकी आपका सादृश्यता परीक्षण है और काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम व्यू से। एक नंबर यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि जिस प्रकार रोटी का संबंध गेहूं से है। देखिए रोटी हम लोग बनाते हैं तो वह कहाँ से, आटा से बनता है, और आटा कहाँ से आता है, तो गेहूं से आता है। उसी प्रकार ईंट का संबंध किससे होगा, ईंट से हम लोग क्या बनाते हैं, क्ले, आग, सीमेंट, मकान। देखिए हम लोग गेहूं से क्या बनाते हैं, मतलब गेहूं एक मतलब प्राथमिक स्रोत हो गया, गेहूं हुआ फिर आटा बना फिर रोटी बना। उसी तरह बनाना है आपको ईंट, तो ईंट से हम लोग तो मकान नहीं बनाएंगे क्योंकि ईंट के बाद मकान बनता है। लेकिन ईंट किससे बनता है, आग से तो बनेगा नहीं, सीमेंट से तो बनेगा नहीं, बचा मकान और क्ले। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका क्ले। ये क्ले कहने का मतलब कि मिट्टी का क्ले। आपने देखा होगा जहाँ ईंट भट्टा होता है वहाँ पर मिट्टी को मतलब पानी डालकर क्ले बनाकर तब जो होता है ईंट बनाया जाता है और ईंट से जो है मकान बनाया जाता है, समझ गए।
तो ये प्रश्न क्लियर हुआ। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि सप्ताह जिस प्रकार से दिन से संबंधित है, देखिए सप्ताह में क्या आता है, दिन आता है। ठीक उसी प्रकार जो है दीवार में क्या आता है, दीवार अगर आप देखिएगा तो वहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, ईंट आएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका वन हो जाएगा। खिड़की तो नहीं आएगा, घर भी नहीं आएगा, कमरा भी नहीं आएगा। यहाँ से देखिए बहुत सारे दिन जोड़कर, आप सभी लोगों को मालूम होगा कि सात दिन जोड़कर क्या होता है, एक सप्ताह बनता है। ठीक उसी प्रकार बहुत सारा ईंट जोड़कर हम लोग एक दीवार बनाते हैं। ऐसा तो नहीं कि बहुत सारे कमरा जोड़कर एक दीवार बनाते हैं, बहुत सारे कमरों से हम लोग घर बनाते हैं, बहुत सारे खिड़की से क्या बनाते हैं, कुछ नहीं, बहुत सारे घर से एक समाज बनाते हैं। समझ गए? तो ये आपको यहाँ पर डाउट क्लियर हुआ। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर है कि कपड़ा जिस प्रकार परिधान से संबंधित है, कपड़ा का संबंध किससे है, परिधान से। ठीक उसी प्रकार लकड़ी का निम्नलिखित में से किससे संबंधित होगा। अब यहाँ समझिएगा, यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, फर्नीचर, पेड़, जंगल और बढ़ई। तो समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि कपड़ा जिस प्रकार परिधान से संबंधित है, परिधान का मतलब कि कपड़ों के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, कपड़ा से हम लोग विभिन्न तरह के वस्तु तैयार करते हैं। तो ठीक उसी प्रकार लकड़ी जो है आपका, इसे हम लोग क्या बना सकते हैं, पेड़ तो नहीं बना सकते हैं, बढ़ई तो नहीं होगा, जंगल भी नहीं बना सकते हैं, क्या बना सकते हैं, तरह तरह के जो है फर्नीचर बना सकते हैं। समझ गए? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका एक। समझ में आ रहा है? अगला यहाँ पर देखिए टाइप टू का जो है आपका अंतिम प्रश्न छः नंबर यहाँ पर है, जो संबंध गुलदस्ते का फूल से है। देखिए बहुत सारे फूल मिलाकर हम लोग क्या बनाते हैं, गुलदस्ता। आप सभी लोगों ने ऐसा गुलदस्ता देखा होगा, इस तरह का गुलदस्ता होता है। समझ गए? बहुत सारे इसमें फूल लगे होते हैं, उससे गुलदस्ता बनाते हैं। ठीक उसी प्रकार का बताना है कि ठीक वही संबंध जो है वाक्य का क्या होगा। वाक्य बनाने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, तो अभी तो ऊपर हमने देखा है कि वाक्य बनाने के लिए हम लोग शब्दों का प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका चार हो जाएगा। समझ गए? अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका जो है, इसे जो है आप टाइप थ्री का ये थ्री कर लीजिएगा, ये टाइप आपका थ्री होगा क्योंकि यहाँ पर ये मिस्टेक है, लेकिन यहाँ पर टाइप थ्री है आपका, ये ये टाइप आपका जो है क्या है, थ्री है, देख सकते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए एक अलग तरह का टाइप आ गया आपका यहाँ पर, समझ रहे हैं, इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। ठीक उसी प्रकार है, इसका संबंध जो है इससे है, समझ रहे हैं, इसका संबंध क्या है, इससे है, लेकिन इसका संबंध आपको जो है ज्ञात करना है, इसको बताना है कि क्या यहाँ पर होगा। तो सबसे पहले जो है देखिए पहला वाला संबंध निकालिए। यहाँ पर क्या है, अब देख रहे हैं कि ए है, बी है और सी है। फिर यहाँ पर क्या लिख दिया गया, सी और यहाँ पर बी और यहाँ पर ए। अब यहाँ पर बताइए कि ए के जगह सी कैसे आ गया और बी का बी ही रह गया, सी का ए, तो यहाँ पर पलटा गया है कैसे। अब ध्यानपूर्वक आप देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। सी को क्या किया गया है, यहाँ पर ला दिया गया है, बी को एकदम सेम सामने सामने रखा गया है और ए को जो है यहाँ पर ला दिया गया है। तो यही पैटर्न यहाँ पर फॉलो हो रहा है, आप देख लिए। अब इसी पैटर्न पर आपको फॉलो करना है दूसरा वाला को, समझ रहे। तो चलिए दूसरा वाला देखिए, यहाँ पर पी सॉरी पी, यहाँ पर क्यू और यहाँ पर आर, समझ गए, ये हो गया। अब आपको यहाँ क्या करना है कि उसी पैटर्न को फॉलो करना है। तो इसको यहाँ ले जाएंगे, इसको यहाँ यहाँ ले जाएंगे और इसको यहीं रखेंगे। तो यहाँ पर आपका आर, यहाँ पर क्यू और यहाँ पर आपका पी। अब देखिए आर क्यू पी ऑप्शन आपको दिख रहा होगा कहीं पर, देखिए तो R Q P option number तीन, यहाँ देखिए मिल गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका थ्री हो जाएगा, समझ गए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, इसका कॉम्बिनेशन देखिए क्या किया है। <coughs> यहाँ पर पी ए एल, समझ गए, और फिर यहाँ पर क्या किया गया है, एल ए पी किया गया है। तो यहाँ भी जो है कॉम्बिनेशन वही किया गया है, देख सकते हैं। एल को इधर लाया गया है फर्स्ट की जगह, पी को अंत में ले गया गया है और ए को यहीं यहीं लिखा गया है, समझ गए। तो ठीक उसी प्रकार हम लोग करेंगे किसका, पैन का, पी ए एन। तो अब तो कर ही लेंगे क्योंकि पी को इधर ले जाएंगे, एन को इधर ले जाएंगे और ए का इधर ले जाएंगे। तो पी ए और यहाँ पर एन, सॉरी यहाँ पर सॉरी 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 यहाँ पर पी ए एन नहीं होगा, पलटना है ना मुझे। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, एन लिखेंगे, यहाँ पर ए लिखेंगे और यहाँ पर पी लिखेंगे। तो यहाँ पर एन ए पी हो जाएगा। N A P option number आप थ्री में देख सकते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका थ्री हो जाएगा। तो ये दोनों क्वेश्चन क्या था, एक पैटर्न पर था, इसीलिए आसानी से बन गया। अगला प्रश्न देखिए, जो कि पैटर्न यहाँ पर आपको चेंज मिलेगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, अब यहाँ पर क्या किया गया है कि एक लिखा गया इसका कॉम्बिनेशन इसमें है और हमें जो है इसका कॉम्बिनेशन यहाँ पर बता पूछना है। तो सबसे पहले पहला कॉम्बिनेशन को देखिए क्या लिखा है, पी ए एल ई, और इसको क्या लिखा गया है, एल ई ए पी। अब यहाँ पर इसको पकड़ने का प्रयास कीजिएगा कि आखिर ये कैसे लिखा गया, समझ गए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि देखिए, मान लें कि इसको नंबरिंग कर लीजिए। एक और तरीका मैं आपको बता दूँ, वो तो एक तरीका हो गया, अगर इसको नंबरिंग कर लेंगे तो इसको बनाने का और तरीका हो जाएगा। देखिए पी कहाँ पर है, एक नंबर यहाँ पर आ गया है, ए कहाँ पर है तो यहाँ पर दो आ गया है, एल कहाँ पर है तो चार नंबर पर, एल आपका तीन नंबर पर है और चार पर आपका ई है। नंबरिंग देखिए कैसे चेंज हो गया, समझ गए। अब इसको चाहिएगा तो क्रॉस भी कर सकते हैं, समझ गए। क्रॉस कहने का मतलब पी यहाँ पर आ गया है, ए यहाँ पर आ गया है, एल आपका यहाँ पर आ गया है और ई आपका यहाँ पर आ गया है। इस तरह के क्रॉस कर रहा है, समझ गए। तो यहाँ पर दूसरा क्या है, पी ओ एस एच, अब इसको करना है। तो सबसे पहले तो हमें नंबरिंग देना पड़ेगा, एक दो तीन और यहाँ पर चार।
ये नंबरिंग है आपका, समझ गए। नंबरिंग से भी हम लोग कर लेंगे, क्योंकि आप सभी लोगों को मालूम है कि चार को जो है क्या किया गया है कि आपका जो है दो नंबर पर लाया गया है। चार कहाँ किया गया, देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार ही है ना, तो देखिए यहाँ नंबरिंग, इसको ये वाला नंबरिंग लिख दीजिए, यहाँ पर लिखिए तीन, यहाँ पर चार और यहाँ पर दो और यहाँ पर एक। मतलब कि अब एक नंबर वाला पी है तो पी यहाँ पर आ जाएगा, एक नंबर वाला पी तो पी यहाँ पर, दो नंबर क्या है ओ है तो ओ, तीन पर क्या है, तीन पर आपका क्या है एस है तो एस और चार पर एच, तो ये आपका हो जाएगा S H O P shop, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका तीन। समझ में आया? देखिए कैसे क्या किया गया है, एच को यहाँ पर लाया गया है, ओ को यहाँ पर लाया गया है, ओ पी को यहाँ पर लाया गया और इसको यहाँ पर लाया गया है, समझ गए, डबल कॉम्बिनेशन किया गया है। तो ये प्रश्न समझ में आया, एकदम ईजी था, कुछ नहीं था, क्रॉस किया गया है, चेक कर लिया गया है कि कौन जो है कहाँ पर लाया गया है। तो ये प्रश्न समझ में आ गया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ जो आपका प्रश्न है चौबीस नंबर, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप देख सकते हैं चौबीस नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है कि यहाँ पर देखिए रीजन का जो है इसे कॉम्बिनेशन किया गया है, समझ गए, और यहाँ पर थिंक का आपको बताना है। तो चलिए इसको देख लेते हैं, लिख कर ही देखेंगे। यहाँ क्या लिखा गया है, reason, R E A S O N, reason को क्या लिखा गया है, यहाँ पर इस तरह के एरो कर दीजिएगा ताकि आपको समझने में दिक्कत नहीं हो। S F B T P O, अब इसको पहले समझिएगा, फिर आप जो है इसको समझ लीजिएगा तो दूसरा वाला जल्दी पकड़ा जाएगा। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि आर के बाद क्या आता है, एस आता है, ई के बाद क्या आता है, एफ आता है, ए के बाद क्या आता है, बी आता है, एस के बाद क्या आता है, टी आता है, ओ के बाद क्या आता है, पी आता है, एन के बाद क्या आता है, ओ आता है। मतलब कि सब में क्या किया गया है, प्लस वन जो है किया गया है, समझ गए। सब में एक एक बढ़ा दिया गया है, तो अब उसमें भी बढ़ा दीजिए, दूसरा वाला में आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा वाला क्या करना है, देखिए यहाँ पर क्या है दूसरा में, ये वाला आपका यहाँ निकल के आ रहा है, देखिए टी एच आई एन के, ये आ गया थिंक है। अब एक एक बढ़ा लीजिए, टी के बाद क्या आता है, टी के बाद आपका यू आता है, एच के बाद क्या आता है, आई आता है, जे आई के बाद क्या आता है, जे आता है, एन के बाद क्या आता है, ओ आता है, के के बाद क्या आता है, एल आपका आता है ना, एल। तो यहाँ पर देखिए यू आई जे ओ एल, बताइए यहाँ पर आंसर कहाँ पर है आपका। तो आप ध्यानपूर्वक देखिएगा तो ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर नजर आ रहा होगा, यहाँ पर यू आई जे ओ एल, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। समझ गए, इसमें भी क्या किया गया है, सब में प्लस वन कर दिया गया है, सब में प्लस वन कर दिया गया है, एक एक बढ़ा दिया गया है। समझ में आ गया ये प्रश्न। अगले प्रश्न को यहाँ पर देखते हैं।
अगला प्रश्न यहाँ पर 25 नंबर है, इसका मतलब टाइप यह जो है आपका क्या है, थ्री है, जिसका क्वेश्चन नंबर आपका पाँचवा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया है लॉजिक, लॉजिक का इसे कॉम्बिनेशन किया गया है और यहाँ पर क्लियर का पूछ रहा है, क्लियर क्लियर का पूछ रहा है ना। तो देखिए सबसे पहले समझने का प्रयास कीजिएगा, तो समझने का प्रयास कीजिए पहले लॉजिक को, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए लॉजिक लिखिए एल ओ जी आई सी, इसका सॉल्यूशन दिया जा रहा है, ये लॉजिक लिख लीजिए। अब लॉजिक का क्या लिखा गया देखिए, बी एच एफ एन के। तो आप ध्यानपूर्वक यहाँ पर देखिएगा क्या किया गया है। यहाँ पर आपका जो है एल, यहाँ पर आप देखिए क्या किया गया है। अब ये कैसे आ गया, थोड़ा यहाँ पर डाउट है, समझने का पूरा प्रयास कीजिएगा, समझ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ देखिए क्या किया है, यहाँ पर क्रॉस किया गया है, समझ रहे हैं। क्रॉस मतलब कि एल का, एल के बाद क्या आता है, एल के बाद क्या आता है आपका, एम आता है, लेकिन यहाँ पर एक घटाया गया है, सब में क्या किया गया है, माइनस वन किया गया है, माइनस वन सब में किया है। एल के पहले क्या आता है आपका, एल के पहले आपका के आता है और के जो आया है इसको यहाँ पर लिख दिया गया है। ये देखिए ओ के पहले क्या आता है, एन आता है, तो एन को यहाँ पर लिख दिया गया है। जी के पहले क्या आता है आपका, एफ आता है, तो एफ के सामने एफ लिखा गया है। आई के माइनस वन करेंगे तो एच आ जाएगा, आई का मतलब नौ, एच का मतलब आठ, सी का मतलब तीन और एक घटा देंगे तो बी, तो यहाँ पर आपका दो आ गया। मतलब एक दूसरे का जो है क्या किया गया है, क्रॉसिंग किया गया, समझ गए। तो उसी प्रकार जो है दूसरा करना है यहाँ पर, तो क्या है सी एल ई आर के। अब इसमें क्या कीजिए, माइनस वन सब में करना है आपको, तो कीजिए सी में एक घटाएंगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा क्या बी, एल में आपका एक घटाना है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बताइए, एल में अगर आप एक घटाते हैं तो यहाँ पर आपका आ जाएगा के, समझ गए के। और यहाँ पर ई है तो ई में एक घटाइएगा तो यहाँ पर डी आ जाएगा। और यहाँ पर आपका क्या है एल, यहाँ पर आर है ना, तो आर में एक घटाइएगा, एक मिनट रुकिएगा, यस, यहाँ पर देखिए आर में अगर यहाँ पर एक घटाते हैं तो यहाँ पर क्यू आ जाएगा, और के में एक घटाइएगा तो क्या आ जाएगा आपका, के में एक घटाते हैं हम लोग तो यहाँ पर आपका जे आ जाएगा, जे के बाद के होता है। तो ये देखिए तो आंसर में आपका है जे क्यू डी के बी, देखिए तो J Q D K B option number चार, देख रहे हैं ऑप्शन नंबर चार। सब में क्या किया गया है कि इस प्रश्न में देखिए, इस प्रश्न में आपका प्लस वन किया गया था, इस प्लस में माइनस वन किया गया है। आपको ये पकड़ना पड़ेगा, plus one plus two plus three इस तरह करके आपको पकड़ना पड़ेगा। देख सकते हैं यहाँ पर उल्टा कर दिया, यहाँ दो ट्रिक लगा दिया गया है, क्या किया गया है माइनस वन करके पलट दिया है, समझ गए, इधर का उधर कर दिया है, जो ऊपर हमने यहाँ पर क्रॉसिंग सीखा था ये वाला, इसी तरह क्या किया है यहाँ पर आपको माइनस वन किया है, फिर इसको पलट दिया है। ये बातें आपको समझ में आ गया। और तो अगले प्रश्न को देखते हैं। ये देखिए प्रश्न आपका छब्बीस नंबर यहाँ पर बोल रहा है कि क्यू वाई जे ओ को ए सी आई क्यू लिखता है और you see के एस को बताइए क्या लिखेगा। तो पहले इसको समझने का प्रयास कीजिए, क्यू वाई यहाँ पर जे है ओ है, फिर यहाँ पर क्या लिखा है इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर क्यू लिखा है, यहाँ पर आई लिखा है और फिर यहाँ पर ए लिखा है और फिर यहाँ पर एस लिखा है। आपने कोडिंग डिकोडिंग नहीं देखा है तो आपको यहाँ पर समझ में नहीं आएगा। तो आपसे निवेदन कर रहा हूँ कि अगर आपने चैप्टर वन जिसमें मैंने कोडिंग डिकोडिंग बेसिक तरीके से आपको बताया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाइए उस वीडियो को देखिए, काफ़ी बेहतर वीडियो है, आपके लिए बनाया गया है, तो ज़रूर इस वीडियो को देखिए। ओके, समझ रहे हैं मेरी बात को। तो यहाँ देखिए, यहाँ तो देखिए तो बनाने का तरीका जो है बहुत सारा है, समझ गए। आप चाहेंगे तो एक बार देख लीजिए। क्यू, क्यू क्या होता है, क्यू, क्यू के बाद यहाँ पर एस आ गया, कैसे? तो क्यू के बाद आया है कि पहले आया है, मुझे बता दीजिए, समझ रहे हैं। तो क्यू के बाद क्या होता है, क्यू के बाद ये आया है ना। तो यहाँ पर देखिए क्यू का पहले नंबरिंग याद कर लीजिए, आपको तो अल्फ़ाबेट पूरा ए टू जेड याद होना चाहिए। क्यू कितने पर आता है, तो क्यू जो है आपका सत्रह पर आता है, वाई जो है आपका पच्चीस पर आता है, और जे जी जो है आपका सात पर आता है, और ओ आपका पंद्रह पर आता है। अब ये पता चल गया। अब यहाँ पर एस देखिए, <clears throat> सॉरी, यहाँ पर एस देखिए आपका कितना नंबर पर आता है, तो यहाँ पर एस आपका उन्नीस पर आता है, एक आपका एक पर आता है, आई आपका जो है एच आई आपका नौ पर आता है, और क्यू जो है आपका सोलह पर आता है ना, ओ पी क्यू, क्यू सत्रह पर, सॉरी यहाँ पर सत्रह पर आता है। तो ये जो है आपका नंबरिंग है, समझ गए। तो अब हम देखेंगे कि सत्रह के बाद यहाँ पर क्या हुआ है, उन्नीस, तो मतलब कि यहाँ पर प्लस टू हुआ है। पच्चीस के बाद यहाँ पर क्या हो गया है, पच्चीस के बाद वन हो गया है, तो यहाँ भी प्लस टू हुआ है। क्यों? क्योंकि देखिए पच्चीस का नंबर यहाँ पच्चीस पर क्या है आपका वाई है, और छब्बीस करेंगे तो छब्बीस पर क्या हो जाएगा जेड, और फिर आपका एक आ जाता है। क्यों? क्योंकि फिर आपका ए से स्टार्ट हो जाता है। छब्बीस तो खत्म हो गया ना, तो यहाँ पर पच्चीस में दो जोड़ेंगे तो आपका पच्चीस एक छब्बीस, और फिर, फिर आपका वन आ जाएगा। इसमें सत्ताईस नहीं होता है क्योंकि अल्फ़ाबेट में जो है आपका छब्बीस तक ही होता है। तो छब्बीस के बाद क्या होता है, अगर आप किसी संख्या को जोड़ रहे हैं, छब्बीस आ गया तो फिर आपका ए बी सी डी से स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें, इसमें देखिए वाई में दो जोड़ा गया तो प-, कितना हो गया पच्चीस या दो कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो सत्ताईस का मतलब कि छब्बीस तक आपका जेड हो गया और बचा एक, तो ए का मतलब कि वन, समझ गए। देखिए यहाँ पर ये समझ लीजिए, वाई का मतलब पच्चीस, छब्बीस का मतलब जेड, और यहाँ पर फिर से आपका अगर सत्ताईस आता है तो एक ए लिखा जाएगा, अट्ठाईस का मतलब बी, मतलब कि आप फिर से A B C D start हो जाता है, समझ गए। उतना घटा दीजिए जितना हुआ ना छब्बीस, उतना में से घटा दीजिए तो आ जाएगा। तो ये हो गया, इसमें भी दो, यहाँ पर देखिए सात है और यहाँ पर दो जोड़ा तो नौ हो गया, यहाँ भी दो जोड़ दिया गया, और पंद्रह में दो जोड़ा तो यहाँ भी आपका दो सत्रह हो गया। तो मतलब कि सब में क्या किया जा रहा है, दो दो जोड़ा जा रहा है। तो अब हमें जो है दूसरे वाले को निकालना है इसके बारे में, तो इसका, इसका भी लिखिए यू सी के एस, अब इसमें दो दो जोड़ना है, समझ गए। तो यहाँ पर नीचे लिख ही दीजिए या जोड़ दीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। सबसे पहले तो इसका नंबरिंग कर लीजिए ताकि आपको आसान हो। यू का मतलब कितना होता है आप सभी लोगों को मालूम होगा, तो देखिए टी यू, टी यू का मतलब कि इक्कीस, समझ गए। सी का मतलब आप सभी लोगों को तीन, के का मतलब आपका बारह, आई जे के नहीं सॉरी के का मतलब ग्यारह होता है, और एस का मतलब आपका उन्नीस। थोड़ा सा मुझे भी कंफ्यूज हो जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए प्रैक्टिस जितना कीजिएगा उतना याद हो जाएगा। तो यू में देखिए अब इसमें सब में प्लस दो करना है, सब में प्लस दो कीजिए भाई, इसमें भी प्लस दो कीजिए और इसमें भी दो प्लस दो कीजिए। अब इक्कीस में दो जोड़ेंगे तो तेईस हो जाएगा और तेईस का मतलब कि डब्लू ही आता है, और तीन और दो पाँच हो गया तो पाँच का मतलब ई होता है, पाँच नंबर पर ई आता है। ग्यारह और दो कितना हो गया तेरह, और तेरह के जगह पर आपका एम आता है। और यहाँ पर उन्नीस दो इक्कीस, इक्कीस का मतलब यू आता है, तो डब्लू देखिए आंसर यही आपका हो जाएगा, डब्लू ई एम यू. देखिए कहाँ पर मिल रहा है, W D sorry W E M U, option number B, option number B यहाँ मिला, डब्लू ई एम यू, समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका तीन हो जाएगा, समझ गए, इस दो हो जाएगा, सॉरी तीन नहीं दो हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब हम जो है अगले टाइप को देखते हैं। तो यहाँ देखिए अब जो है ये अलग टाइप का हो गया। यहाँ अभी हमने ऊपर जो है अल्फ़ाबेट वाला जाना, उससे पहले हमने सेंटेंस वाला जाना, उससे पहले हमने वर्ड वाला जाना, और अभी हम जो है क्या नंबर वाला जानते हैं। ये भी जो है आपका Analogy Test मतलब कि सादृश्यता परीक्षण के ही चैप्टर के हैं टॉपिक, समझ गए। तो इससे जानते हैं। तो यहाँ देखिए पहला प्रश्न को यहाँ पर देखिए और इसका संबंध देखिए क्या है। यहाँ पर चौंसठ है, यहाँ पर सौ है, तो क्या संबंध हो सकता है बताइए। और यहाँ पर आपका उनचास है और यहाँ पर आपको बताना है, समझ गए। तो देखिए आप ध्यानपूर्वक देखिएगा, मेरी बातों को समझिएगा। तो यहाँ पर आठ का जो है इसका स्क्वायर किया गया है और यहाँ पर आपका दस का जो है स्क्वायर किया गया है, समझ गए। आठ का स्क्वायर चौंसठ, दस का स्क्वायर कितना हो गया आपका, दस का स्क्वायर आपका सौ। और यहाँ पर क्या किया गया है, सात का स्क्वायर किया गया है, समझ गए, सात का। तो अब यहाँ पर क्या होगा बताइएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आठ मतलब कि यहाँ पर आठ आदू दस, तो यहाँ पर सात, तो यहाँ पर दो होना चाहिए। यहाँ पर क्या किया गया है, आठ के बाद सीधे दस पर गया है, नौ का स्क्वायर नहीं किया है। और यहाँ पर सात है तो इसमें दो जोड़ देंगे तो नौ, और नौ का स्क्वायर कितना होता है आप सभी लोगों को मालूम होगा। अगर हम यहाँ पर नौ का स्क्वायर करते हैं तो नौ नौ कितना होता है इक्यासी, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका तीन हो जाए। कैसे, देखिए यहाँ पर आठ का स्क्वायर किया गया है और यहाँ फिर फिर आपका जो है दस का स्क्वायर किया गया है, बीच में एक गैप कर दिया गया है। तो उसी तरह यहाँ पर देखिए, इसी में देखिए कि यहाँ पर सात का स्क्वायर किया गया है, बीच में एक गैप कर दिया मतलब कि आठ को गैप कर दिया गया और यहाँ पर सीधे नौ को स्क्वायर कर दिया गया है। इसका कॉम्बिनेशन देखना है। देखिए अब यहाँ पर आपका इक्यासी हो गया, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर देखिए सात के बीच में एक गैप है आठ, और यहाँ पर आठ के बीच में एक गैप है नौ, तो मिल गया ना, समझ में आ गया, आया कि नहीं आया, समझ में आ रहा होगा। <clears throat> अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर, अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए क्या किया है, एक सौ छियानवे, एक सौ उनहत्तर, इक्यासी और खाली स्थान। यहाँ भी जो है आपको मालूम है कि नंबर देखने से पता चल जा रहा है कि यहाँ भी स्क्वायर संख्या है, तो ध्यानपूर्वक आप देखिएगा। तो यहाँ पर किसका स्क्वायर है, एक सौ छियानवे, वन नाइन्टी सिक्स जो होता है, वन नाइन्टी सिक्स जो होता है आपका कितना का होता है स्क्वायर, एक चौदह का स्क्वायर होता है, और ये आपका तेरह का स्क्वायर होता है, और ये नौ कितना, इक्यासी कितना का होता है, नौ का स्क्वायर होता है। तो देखिए तेरह और मतलब चौदह तेरह, एक घटा तो घट गया, तो यहाँ पर नौ में से एक घटाएंगे तो आठ, और आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ, समझ गए। यहाँ पर क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, इसका आंसर चौंसठ। एकदम ईजी प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, आपका आंसर आ जाएगा, समझ गए। अगले प्रश्न को देखते हैं।
तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर क्या बोल रहा है, समझने का प्रयास कीजिएगा। ये देखिए तीन नंबर प्रश्न बोल रहा है कि यहाँ पर क्या है 49 और यहाँ पर 64, यहाँ पर 144, यहाँ भी स्क्वायर वाला मामला है, जोड़ घटाओ गुना भाग स्क्वायर तक जा सकता है, क्यूब भी जाता है, समझ गए। तो यहाँ पर आप ध्यानपूर्वक देखिएगा तो ये सात का आपका स्क्वायर हो गया और ये आपका आठ का स्क्वायर हो गया, तो ये आपका बारह का स्क्वायर हो गया, क्योंकि देखिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तेरह, एक गैप भी नहीं है, सात के बाद आठ, तो यहाँ पर बारह के बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा तेरह का स्क्वायर, और तेरह के स्क्वायर कीजिएगा तो वन आपका सिक्सटी नाइन हो जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका दो हो जाएगा। समझ में आ रहा है ये प्रश्न? आप सभी लोग कमेंट कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। काफ़ी मेहनत के बाद जो है आप सभी लोगों के लिए चैप्टर वाइज क्लासेस जो है दिया जा रहा है, जिसके माध्यम से आपको entrance exam 2022 में, सॉरी 2023 में जो है काफ़ी मदद मिलने वाली है और दिक्कत नहीं होगी कहीं भी, समझ रहे हैं। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर चार को देखिए, क्वेश्चन नंबर चार जो है यहाँ पर देखिए 400 किया गया है और यहाँ पर 20 है, यहाँ पर 441 है, यहाँ पर खाली स्थान है। तो देखिए ये दोनों का संबंध क्या है बताइए। ये 20 का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो हमारा कितना आ जाएगा 400 आ जाएगा। यहीं पर दो चार सौ इकतालीस किसका स्क्वायर होता है, स्क्वायर आपको याद करना होगा, अगर कैलकुलेशन मजबूत करना है, मैथ मजबूत करना है तो आपको स्क्वायर क्यूब याद करना जरूरी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 441 जो होता है आपका 21 का स्क्वायर होता है, किसका, तो यहाँ पर आपका 21 हो जाएगा, क्योंकि इक्कीस गुने इक्कीस कीजिएगा तो आपका चार चार वन आ जाएगा, समझ गए। अगला ये देखिए अंतिम प्रश्न, अंतिम प्रश्न ही है, आप देखिए ध्यानपूर्वक इसको। तो यहाँ पर कितना है 49 है और यहाँ पर ती, तीन सौ तैंतालीस है, यहाँ पर चौंसठ है। तो यहाँ पर क्या किया गया है, सात का स्क्वायर किया गया है, समझ गए। लेकिन यहाँ क्या किया गया है मालूम नहीं पड़ रहा है ना। तो यहाँ पर देखिए क्या किया गया है, यहाँ पर सात का क्यूब कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि सात का तीन बार गुना कीजिए उनचास हो गया। फिर अगर सात से करते हैं तो नौ, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ का तीन छः बचा, और यहाँ पर चार और सात में गुना कर अट्ठाईस, अट्ठाईस में आप इसको छः जोड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा चौंतीस, तो तीन सौ तैंतालीस आपका जो है सात का क्यूब है। तो यहाँ पर आठ का क्यूब स्क्वायर और यहाँ पर आपका आठ का क्यूब होना चाहिए, तो आठ का क्यूब कीजिए कितना होगा, तो गुना कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आठ गुने आठ गुने आठ कर लीजिए तो आठ ही चौंसठ, और फिर चौंसठ में आठ कीजिएगा तो बत्तीस और अड़तालीस, और यहाँ पर तीन इक्यावन, मतलब कि पाँच सौ आपका बारह, तो इसका आंसर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। मतलब कि यहाँ सात का स्क्वायर है और यहाँ सात का क्यूब है, सात का यहाँ पर स्क्वायर, आठ का स्क्वायर, आठ का क्यूब, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पाँच सौ बारह, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। तो आप सभी लोगों को ये चैप्टर पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने इस चैप्टर से रिलेटेड जो है चार टाइप के प्रश्न को बताया है जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी लोगों से निवेदन है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जो भी आपके दोस्त तैयारी कर रहे हैं, घर में भी कोई लोग तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि बेसिक लेवल से जो है आपके समझाने का पूरा प्रयास किया गया है। और साथ ही साथ यह जो चैप्टर था हमारा तीसरा चैप्टर था रीजनिंग से, इससे पहले हमने दो चैप्टर जो है बताया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो हमारे प्ले लिस्ट में जाकर जो है उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। ओके।